ICC की नई टेस्ट रेंकिंग में पाकिस्तान के बल्लेबाज बाबर आजम को बहुत बड़ा जटका लगा है दाये हाथ का ये बल्लेबाज अब सीधे 6 पोजीशन लुड़क कर 9 स्थान पर पहुंच चुका है बाबर आजम पिछले हफते 3 स्थान पर थे लेकिन अब ये खिलाडी टॉप 10 से बाहर होने की कागार पर है बाबर के लिए पिछला कुछ समय बहुत खराब रहा है बांगदेश के खिलाब भी दो टेस्ट मैचों की सीरीज के पहले मैच में बाबर पहली पारी में बिना ख़तक होले आउट हुए उसाहीं दूसरी पारी में उनके बल्ले से सिर्फ 22 रन निकले बाबर बेहत खराब फॉर्म में है और इसका सीधा सासर उनकी रैंकिंग्स पर देखा जा सकता है दूसरी ओर टीमिडिया के तीन बल्ले बाज अब टॉप 10 में पहुँच चुके हैं रोहिश चर्मा उनमें सबसे उपर छटवे स्थान पर हैं यशुच्वी जैसवाल की बात करें तो वो एक पोजिशन उपर चड़कर नमबर आट पर आ गए है यशुच्वी जैसवाल ने दो पोजिशन की छलांग लगाकर साथवी पोजिशन हासिल कर ली है ICC टेस्ट रेंकिंग में इंग्लेंड के वल्लेबास जो रूट टॉप पर बरकरार है न्यूजिलेंड के केन विलियमसन दूसरे स्थान पर काविश हैं तीसरे स्थान पर डेरल मिचल हैं हैरी ब्रूप ने तीन पोजिशन की छलांग लगाकर चौते स्थान पर जगा बना ली है वहीं पांचवे स्थान पर स्थीश्मित और छटे स्थान पर भारतिय कपतान रोहिश शर्मा है साथवे नंबर पर यशश्वी जैसवाल हैं और आठवे नंबर पर हैं विराट पोली बाबराजम नौवे स्थान पर हैं पिशली 14 पारियों में एक भी हाफ सेंचुरी नहीं लगाने का नुकसान इस खिलाडी को सीधे तोर पर हुआ है दूसरी और मौमद रिजवान दसवे नंबर पर हैं पाकिस्तान के पहले विकित कीपर हैं जो आई सी सी की टेस्ट रेंकिंग में अब टॉप 10 में पहुंच चुके हैं आई सी टेस्ट रैंकिंग में शाहिन अफ्रीदी को भी बड़ा जटका लगा है पाकिस्तान का ये तेज गेंदबाज अब रैंकिंग में दो स्थान लुड़क चुका है शाहिन अब आठवे से सीधे दस्वे नंबर पर पहुंच गए हैं भारत की तीन गेंदबाज टॉप 10 में काबिज है आरेश्विन पहले नंबर पर हैं जस्वीद बुम्रा और जॉज हिजलवूड दूसरे नंबर पर हैं वहीं रविंद जडेजा की बात करें तो अभी भी सात्वे नंबर पर मौझूद है